Hello everyone and welcome to SSC Trek. आज हम लोग देखने वाले हैं SSC MTS की Job Profile. Now SSC MTS की Job Profile में आज हम लोग ये 5 पॉइंट discuss करने वाले हैं. That is, posting आपकी कहां कहां होगी, promotion कितने साल में होगा और क्या इसके chances रहते हैं, work of MTS यानि की आपको काम क्या करना पड़ेगा, आपकी Job की टाइमिंग क्या होगी और Salary and Benefits. So, वीडियो शुरू होने से पहले, make sure आपने चैनल को सबस्क्राइब कर लिया है, आप हमारे चैनल को Facebook और Telegram पे भी नीचे जॉइन कर सकते हैं, आपको नीचे इसका link description box में मिल जाएगा, और साथ ही अगर आपको ये वीडियो पसना है, तो लाइक जरूर करें. So, move on कर दें सबसे number one topic that is posting. So, posting आपकी क्या है, one state lifetime posting है, यानि कि अगर आपकी posting किसी एक particular state में हो गई है, तो पूरी lifetime आपकी posting उसी state में रहेगी. For example, अगर आपकी posting हो जाती है बिहार में या या यूपी में, तो आपकी पूरे lifetime उसी state में रहेगी. Next is only one department, आपको same department के लिए मतलब पूरे lifetime आपको उसी department में काम करना पड़ेगा. Transfer in state department, तो इसका क्या मतलब हुआ कि अगर आपकी for example किसी एक state में लग जाती, जैसे हम लोग ले जाते हैं माल लेते हैं, यूपी में हो जाती है अगर आपकी posting. So आपका within the state, different cities में transfer होगा. इसा क्या मतलब हुआ कि जैसे for example आपकी job लगी लगनाउ में. So आपका within the state, यानि यूपी में ही different state में आपका transfer कर दे जाएगा. For example, जैसे लहाबाद में हो गया, कानपूर में हो गया. So within the state, आपका different different cities में आपका transfer होगा. So hope ये point clear होगी होगा posting का. So मतलब एक ही state में आपकी posting रहेगी और different उसके cities में आपका transfer कर दिया जाएगा. So ये था हमारा posting का. Next हम लोग जाते हैं promotion में. So बात करते हैं promotion की तो आपको जो promotion होगा, वो 4-5 years में हो जाएगा. कुछ ऐसा नहीं है कि आपका promotion मतलब होगा निवले, आपका promotion जो होगा, वो 4-5 years में अराम से हो जाएगा. जो promotion के बाद आपको जो next जो post मिलेगी पहोगी LDC की जो कि आपको 10-27 के exam देने के बाद मिलती ह bilmiyorum. Promotion होने के बाद यानि कि 4-5 साल के बाद आपको LDC की job मिल जाएगी. उसके 4-5 साल के बाद आपको UDC यानि कि Upper Division personnel की post मिल जाएगी. और उसके 4-5 साल के बाद आपको assistant की post मिल जाएगी यानि कि आपको 10-12 साल के अंदर आप UDC की post में आ जाएगे जो कि आप देखी सकते कितना promotion का भी काफी अच्छा है क्योंकि एक confirmly promotion होगा ऐसा नहीं होगा कि 10-12 साल तक आप एक ही post लेकर के बैटें ऐसा नहीं है आपको MTS की job मिल जाती है तो आपको क्या work करना पड़ेगा यह following work आपको करने पड़ेंगे that is computer work यानि कि आपकी वह भी degree पर डिपेंड करता है तो आपको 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 computer work दिया जाएगा file work दिया जाएगा paperwork, telephone related जो भी आपको work दिया जाएगा आपको क्या कर सकते है तो उस बेसिस पर आपको यहां पर different work दिया जाएगी जैसे computer work, file work, paperwork, telephone related work और email related work वोप आपको work clear हो गया होगा next जो सबसे best चीज है इसकी वह है job timing यानि कि आपकी job की timing करेगी तो 9 to 5 रहेगी यानि कि सुबह 9 बज़े से शाम के पाच बे तक यह सबसे best timing है और एग्जामपल अगर आप किसी और competitive exam की preparation कर रहे है तो आपके लिए time भी बहुत है आपको पढ़ने का भी time मिलेगा और job का भी जादा आपके बास burden नहीं रहेगा 9 to 5 रहेगी आपकी job Monday to Friday रहेगी यानि कि आपको two days holiday मिलेगा Saturday and Sunday Monday to Friday ही आपकी job रहेगी कोई extra काम नहीं रहेगा और gazette holiday भी रहेगा for example जैसे आपके जो दिवाली, होली, रक्षा बानन इन सब पे भी आपको holiday मिलेगा so job timing बहुत अच्छी है और मतलब हकते में से 5 ही दिन आपको job करना पड़ेगा, gazette holiday भी मिलेगा और कोई भी extra work भी नहीं रहेगा so job timing भी आपको clear हो गई होगी so next हम बात करते हैं salary की, so जो आपको gross salary मिलेगी वो 21,000 से 24,000 salary आपकी बनेगी in hand job salary मिलेगी वो 18,000 से 20,000 तक मिलेगी आपको salary और ये भी आपकी जो है वो state to state differ करेगा for example अगर आपकी posting जो है वो Delhi में या कुछ ऐसे areas में है तो वहाँ पे आपकी salary जादा होगी और अगर भही आपकी ये बिहार side या इस तरफ किसी side होती है तो आपकी salary वहाँ से थोड़ी से कम होगी so salary जो है वो state to state differ करेगी that is salary depends from state to state so आपकी जो in hand salary होगी वो 18,000 से 20,000 के बीच होगी और जो हमारा जो last topic था वो था benefits आपको क्या के मिलेंगे so आपको इसमें free medical service मिलेगी free education for children so आपको free medical service मिलेगी free education मिलेगी children के लिए up to intermediate तक job security रहेगी आपके पास यानि कि ऐसा नहीं है कि आपको मतलब अपने मर्जी से ही वो कभी भी रख लें कभी भी निकाल दें ऐसा कुछ भी नहीं है अगर यह वीडियो पसंद आया तो लाइक करें चानल को सब्स्राइब कीजे और हमें फेस्बुक और टेलिग्राम पे भी जॉइन कीजे नीचे आपको लिंक इसका दिस्रप्शन बॉक्स में मिल जाएगा थैंक यू